नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वेलकम है quick study geo चैनल पर। आज का जो टॉपिक है वो है Zoological Survey of India recently discovered, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गया है ना, discovered a new shark species. ठीक है, आपका Zoological Survey of India ने एक नया स्पीसीज डिस्कवर्ड किया है, शार्क का स्पीसीज। ठीक है, scientist from Zoological Survey of India recently discovered a new species named Squalus hima. ठीक है, ये जो न्यूली डिस्कवर्ड जो शार्क का स्पीसीज है उसका नाम क्या है, स्क्वेलस हीमा। ठीक है, the discovery of this new species is crucial for conservation efforts as dos as dog fish sharks are exploited for their fins, liver oil, meat. ठीक है, मतलब ये एक तरह का डॉग फिश, डॉग फिश शार्क है। ठीक है, ठीक, जो कि नया प्रजाति है, है ना, और ये जो है ना एक्सप्लॉइट किया जाता है, मतलब ये तो नया प्रजाति है लेकिन ये आपका डॉग फिश शार्क ही है। ठीक है, डॉग फिश शार्क का ही नया प्रजाति है। ठीक है, तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि जो डॉग फिश शार्क होते हैं उनका एक तरह से एक्सप्लॉइटेशन हो रहा है, उनका शिकार हो रहा है। क्यों? उस, उनके फिन्स के वजह से, लीवर ऑयल के वजह से और उनके मीट के वजह से। ठीक है, आप जानते हैं स्क्वेलस हिमा क्या है। ठीक है, Squalus belong to the genus of dog fish shark commonly known as spur dogs in the family Squalidae. ठीक है, मतलब ये आपका स्क्वेलिडे फैमिली जो है उससे बिलोंग करता है आपका ये जो स्क्वेलस हिमा है। ठीक है, ये एक तरह का डॉग फिश शार्क है जिसे हम स्पर डॉग्स भी कहते हैं। ठीक है, this this sharks are categorized by their smooth dorsal fin fin spines. ठीक है, इसके फिन स्पाइंस के स्मूथ के वजह से ये फिन को एक तरह से कैटेगराइज किया गया है। Squalus hima was discovered off the coast of Kerala, Kerala के कोस्ट में पाया गया, specially at Sakthikulangara fishing harbour के पास में, अलॉन्ग द अरेबियन सी। ठीक है, in the Indian coast two species of Squalus are found from the south west coast, south west coast of India and the new species Squalus hima very similar to Squalus elengi but differ in many characteristics. मतलब ये इसको ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये वही है भाई, न्यू स्पीसीज मिला है कि अब क्या डिफरेंस है क्या नहीं उसको मत ज़्यादा जानिए। Squalus hima differ from the other species by the number of, uh, precaudal vertebrate, total vertebrae, ठीक है, teeth count, trunk height, head height. ठीक है, ये इसको भी मत ज़्यादा सम-, समझिए, है ना। और ये क्यों डिफरेंस है, किस में दांत है, ये ज़्यादा आपका उसमें नहीं पूछते, upsc में ये सब नहीं पूछते, है ना। इंपॉर्टेंस एंड कंजर्वेशन, इसको जानते हैं क्या है। The shark species belong to genus Squalus and Centrophorus are exploited for their liver oil which contain high level of squalene. ठीक है, मतलब ये एक तरह से कुछ, अ, मतलब ऑयल है, ठीक है, अ, उसको, उसके लिए इसका शिकार किया जाता है, ये कह रहे हैं। ठीक है, this this oil is demand फॉर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज, ठीक है। ये जो ऑयल है इसका फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में होता है, जैसे कि आपका कॉस्मेटिक्स, अच्छा, और साथ साथ आपका हाई एंड कॉस्मेटिक्स और एंटी कैंसर प्रोडक्ट्स बनाने में भी इसका जो ऑयल है वो यूज होता है, ठीक है। The discovery of new species is important to conserve such variety of species, ठीक है। तो एक तरह से ये इंपॉर्टेंट है, बस इसका नाम याद रख लीजिए, स्क्वेलस हिमा। ये क्या है? न्यू शार्क स्पीसीज है, ठीक है। कहाँ पे पाया गया आपका? केरला के कोस्ट में, ठीक है। तो बस इस टॉपिक में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।